Hi guys, welcome to another episode of Grammar Heist, a series wherein जहाँ पे हम लोग कंप्लीट करते हैं ग्रामर का कोई भी टॉपिक पाँच मिनट में, ठीक है। तो जैसे आप लोगों ने ना बहुत सारी कुकिंग वीडियोस देखे होंगे कि यार पाँच मिनट में ऐसे कुकिंग होती है, तो हमने भी ना पाँच मिनट में ऐसा तय किया, चैलेंज किया अपने आप को कि इस ऐसे एपिसोड में जितने भी हमारे टीचिंग एग्जाम्स के एस्पिरेंट्स हैं जिनके पास समय की होती है कटौती, वो पाँच मिनट में अपने ग्रामर के कोई भी कॉन्सेप्ट को, और आने वाले टाइम में हम प्लान करेंगे कि पेडागॉजी का भी कोई भी कॉन्सेप्ट आप पाँच मिनट में सीख सके, ठीक है। मात्र पाँच मिनट में मैं आपको बता दूंगी कि कैसे हम लोग आज इस figures of speech का जो हमारा टॉपिक है personification, उसको सॉल्व करेंगे, राइट। तो डेली क्लास का टाइमिंग आपको दे दिया है। बहरहाल ये क्लासेस उन बच्चों के लिए भी है जिनके एग्जाम्स अगर पास में आ रहे हैं, चाहे वो CTET, B TET, REET का एग्जाम हो या कोई भी teaching exam, teaching exam qualify भी हो गया तो कोई भी और अन्य कंपेटिटिव एग्जाम हो गया, DSSSB etcetera etcetera, तो वो लोग ना क्विक बाइट की तरह इस Grammar Heist की सीरीज को खा सकते हैं, निचोड़ ले सकते हैं, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है personification. बहरहाल मैं आपको बता देती हूँ, अगर किसी को कोई भी चीज़ में क्वेरी है, डाउट है, then you could just reach out to me. ये हमारा ऑफिशियल ईमेल आईडी है, यहाँ पे मैं आपकी सारी प्रॉब्लम, कोई भी टीचिंग एग्जाम से रिलेटेड आपकी क्वेरी है तो वो सॉल्व हो जाएगी। अब आ जाओ पॉइंट की बात पे। personification को अपन ना हम लोग हिंदी में कहते हैं मानवीयकरण, बट ये जो मानवीयकरण है ये बेसिकली क्या कहना चाहता है? personification जो टर्म है वो डिराइव हुई है पर्सोनिफाई से, ठीक है। पांच मिनट में ये निंजा टेक्निक मैं आपको बता दूंगी, बस आपको अपने कानों को उधार पे देना है और आपकी थोड़ी सी अटेंशन चाहिए होगी हमको, ठीक है। तो पर्सोनिफाई से निकला हुआ है ये शब्द personification, ठीक है, personification, ठीक है। तो यहाँ देखो पर्सोनिफाई, पर्सन प्लस एक सफिक्स लगा दिया एफ वाई, तो ये हो गया पर्सोनिफाई, जिसका मतलब होता है टू रिप्रेजेंट या एम्बॉडी, किसी चीज को मानवीय, किसी चीज का मानवीकरण करना, किसी को रिप्रेजेंट करना, ठीक है। ये अब ये जो चीज होती है ये पर्सन टू पर्सन भी वेरी कर सकती है या फिक्शनल नॉन फिक्शनल भी हो सकती है, यानी कि ऐसी दो चीजों में तुलना करना जिसमें जैसे कि आपके पास अगर कोई निर्जीव वस्तु है तो उसको सजीव बना देना, उसमें जान डाल देना, किसी सजीव इंसान मनुष्य का रूप धारण करवा के उसकी महिमा जताकर या उससे कंपैरिजन ड्रॉ करके या उसकी उपाधि देकर बेसिकली, ठीक है। तो ये कोई मतलब फिक्शन मतलब इमेजिनरी भी हो सकता है जो कि रियल नहीं है, something which is not real, तो आप उसमें जान डाल के उसे मनुष्य रूपी बना देते हैं। अब देखो जब आपके एग्जाम्स में पोम्स में personification आते हैं तो उसकी डेफिनेशन क्या समझते हैं? डेफिनेशन एग्जाम में नहीं आती है, बट आपकी अंडरस्टैंडिंग इंपॉर्टेंट है। फिर मैं आपको कुछ बताऊंगी एग्जाम्पल्स, बहुत ध्यान से देखना। The attribution of a personal nature और human characteristics to something non human, यानी कि एक नॉन ह्यूमन कोई चीज है उसमें जान डाल के उसमें ऐसे ट्रेट्स दे देना, ऐसी छवि बना देना कि वो मानवीय लगने लग जाए, ठीक है। तो मतलब आपने जो है एक सोए हुए इंसान में भी जान डाल दी है, एक मृतक में जान डाल दी है, बेसिकली ये कहना चाह रहा है। और the representation of an abstract quality in human form, यानी कि मनुष्य के रूप में, मनुष्य के फॉर्म में आप किसी में जान डाल रहे हो, किसी को रिप्रेजेंट कर रहे हो, दर्शा रहे हैं। जैसे कि देखो, अगर हमें सन को दिखाना है बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी के साथ, अभी आजकल तो बहुत गर्मी होती है, बट अगर मुझे सन को दिखाना है पॉजिटिव एनर्जी के साथ तो मैं कह सकती हूँ the sun happily greeted everyone good morning, मतलब आज अच्छी धूप निकली है। याद करो वो ठंड का मौसम जब आप धूप की मिन्नतें कर रहे होते हो, तो उस टाइम पे ऐसे बोलेंगे आज तो भैया सूरज निकल गया, आज तो कपड़े अच्छे से सूखेंगे, मजा आ जाएगा। यानी कि सूरज ने हमारा अभिनंदन बहुत ही अच्छे से किया है। क्या सूरज खुद से आपके आपको गुड मॉर्निंग कह रहे हैं? नहीं, नेचर अपनी प्रतिक्रिया दिखा रहा है, जागरूक कर रहा है, तो हमने इसमें इमोशंस डाल दिया, आइडियाज डाल दिए, फीलिंग्स डाल दी है, ठीक है। नेगेटिव, अगर जैसे बरसो रे मेघा मेघा, बहुत ज्यादा घनन घनन बरस रहे हैं, तो उसके लिए हम कह सकते हैं कि जो आसमान है ना आज बहुत ज्यादा क्रोधित है, ठीक है। तो जब मैं छोटी थी so my mother always used to tell me, जब बहुत गलत मतलब बहुत ही गंदा तूफान आता था ना, तो उस केस में ऐसे बोलती थी मेरी मदर कि अब बहुत इंद्रदेव गुस्सा हो गए हैं, या कभी बारिश होती थी तो आज शिवजी खुश हुए हैं, ऐसे कुछ भी करके। तो यहाँ पे बोला गया है नेगेटिव में, the sky turned dreary as the glum clouds enveloped it, यानी कि ये जो आकाश है ना बहुत ज्यादा भयानक गुर्रा रहा है, चेतावनी दे रहा है, क्योंकि बहुत भयानक मौसम हो गया है ना, आकाश ने ढक दिया है पूरे, बादलों ने ढक दिया है पूरे आसमान को। चलिए, तो ये तो हो गई बात हमारी personification की कि कैसे हमने नेचर में जान डाली, कैसे हमने नेचर को इमोशंस दे दिए, कुछ फीलिंग्स दे दी जो कि मानवीय रूपी होती है, जो कि मनुष्य रूपी होती है, है ना, उसमें हमने जान डाल दी। अब देखो कुछ और एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स जैसे कि उदाहरण है, my alarm yelled at me this morning. Yelling का मतलब होता है चिल्लाना, तो क्या आपका अलार्म सुबह उठ के चिल्लाता है? नहीं, इट जस्ट बजेस, है ना। मेरा अलार्म हर दिन सुबह जो है बज करता रहता है, फिर मैं उसको स्नूज कर देती हूँ, फिर वो और डिले हो जाता है। तो हमारा अलार्म हम पे चिल्ला रहा है, यानी कि असल में नहीं चिल्ला रहा, उसमें हमने इमोशंस डाल दिए, भाई उसको गुस्सा आ रहा है, उठ जा, जागो मोहन प्यारे कह रहा है वो। अच्छा, अब अनियन, प्याज छीलते हुए हम सबको अक्सर आंसू आ जाते हैं क्योंकि केमिकल रिएक्शन है। So I like onions but they don't like me, मतलब अनियंस मुझे पसंद नहीं करते, अनियंस मुझे ना रुला देते हैं। तो बोल रहा है ये कि भाई मुझे तो प्याज पसंद है बट प्याज मुझे पसंद नहीं करते हैं, तो प्याज में जान डाल दी है। अच्छा, the sign on the door insulted my intelligence, जैसे कि काफी लोग हम सभी हम सभी तो नहीं कह सकती, बट हम में से काफी लोग गलती करते हैं। जो डोर होता है ना, हमेशा उस पर साइन लिखा होता है पुल और पुश का, है ना। तो अक्सर लोग ना पुलिंग में पुश कर देते हैं, अंदर की तरफ धकेलते हैं, और पुश करते टाइम में बाहर की तरफ, क्योंकि जब वो बाहर निकल रहे होते हैं, जबकि उल्टा होता है। तो ये कहना चाह रहे हैं ये जो डोर पे साइन बना हुआ है ना, ये मेरी बुद्धिमानी की बेइज्जती कर रहा है, इंसल्ट कर रहा है कि क्या मुझे पता नहीं है कब पुल करना है कब पुश करना है। जब आप कहीं किसी स्थान के अंदर आगमन करते हैं, पधारते हैं, तब आप पुल करते हो, जब आप वहां से जाते हो तो आप पुश करते हो, वो लाइक वाइज होता है, ठीक है। तो मतलब वो सिचुएशन पे वेरी करता है, जो इंस्ट्रक्शन दी हुई है वो लिखा है। तो कह रहे भाई मुझे तो पता ही है, मेरी बेइज्जती क्यों कर रहे हो, तो इसमें जान डाल दिया इन साइंस में, ठीक है, इन चिन्ह में, इन चिन्हों में। My phone is not cooperating with me today, आपका फोन परेशान कर रहा है, उसका टच खराब हो गया है, उसमें कुछ टेक्निकल ग्लिच आ गया है, आप बहुत इरिटेटेड हो, देखो भैया ये इंसान कितना अनॉयड है, वो कह रहा है मेरा फोन आज बिल्कुल सहयोग नहीं कर रहा मेरे साथ। क्या वो फोन में जान है, क्या उसमें इमोशंस है कि वो खुद से मूडी हो गया, आज मूड स्विंग्स थ्रो कर रहा है, क्या उसे कोई दिक्कत हो रही है? नहीं, वो एक टेक्निकल टेक्नोलॉजी है, वो एक गैजेट है जो जिसमें कुछ खराबी आ गई है, तो पर हमने उसमें जान डाल दी। The that bus is driving too fast, क्या बस खुद से तेज दौड़ सकती है, फास्टली ड्राइव कर सकते हैं? नहीं, इट रिक्वायर्स अ ह्यूमन, है ना, जिससे कि वो खुद से ड्राइव करे। अब कहोगे मैम आजकल तो ऑटोमेटिक मेट्रो आ गई है जिससे ऑटोमेटिक मतलब बिना ड्राइवर के चलती है, पर कुछ ना कुछ उसको पुश चाहिए होता है ना, स्टार्ट करना पड़ेगा, इंजन को ऑन करना पड़ेगा, समथिंग और the other must be required. तो ह्यूमन एनर्जी, ह्यूमन फोर्स तो चाहिए ही चाहिए, पर हमने बस को बोल दिया तेज चल रही है, ये गाड़ी देख कितने तेज जा रही है ऐसे बोल देते हैं, पर गाड़ी खुद से नहीं जा रही, गाड़ी चलाने वाला तेज दौड़ा रहा है, है ना। My computer works very hard, क्या आपका कंप्यूटर खुद से हार्ड वर्क करता है? No, you are working very hard but your computer is cooperating with you, your computer is efficient enough. तो ये सारे एग्जाम्पल्स है, बस personification खत्म। अब मैं आपको इसी के साथ बता देती हूँ एक बहुत ही बढ़िया ऑफर, आपको पता होगा ये हमारे जो teachers adda पे बैचेज है, ध्येय बैच है, DSSSB उमंग बैच है, KVS बैच है, जितने भी हमारे फाउंडेशन बैच है ना, ये आपको 1499 में मिल रहा है, फटाफट से जाके ले लो, ठीक है। जितने भी हमारे ये आने वाले बैचेस है, एक ब्रह्मास्त्र बैच है यूपी बीएड जेई का, ये आपको 1499 में मिल रहा है, अवेलेबल होके दे रहा है, ठीक है। तो जल्दी जल्दी से हम बता देंगे कब मिलेगा, जब आप एकमात्र कोड लगाएंगे। कोड का नाम है, बड़ा बड़ा लिख रही हूँ, Y449। अगर हमने ये कोड लगा डाला तो हमारी लाइफ हो जाएगी जंगल आलो, नोट डाउन कर लो कहीं पे, ठीक है। अब आप कहोगे कि मैम ये कर्टेन मतलब क्या है, इस कोर्स के बारे में एक बार हमको बता दीजिए। देखो जरा, जो हमारे अभी ऑनगोइंग बैचेस है, एक तो CTET का फाउंडेशन बैच है, REET का फाउंडेशन बैच है, BiharTET का फाउंडेशन बैच है, दोनों पेपर वन पेपर टू दोनों के लिए। इसमें साइंस वाले, एसएसटी वाले, मैथमेटिक्स वाले, हर कोई यहाँ पे मौजूद है अपने अपने सब्जेक्ट्स के हिसाब से, ठीक है। 180 आवर्स का लाइव इंटरेक्शन है, लाइव क्लासेस है, रिकॉर्डेड वीडियोस है। अब मैं आपको इसके बारे में कुछ ऐसी बात बताऊंगी जो आपको नहीं पता होगी। आप Y449 कोड लगा के डिस्काउंट तो ले लोगे, पर मैम ये कब तक के लिए वैलिड है? देखो, एक तो आपको कॉइन मिलेंगे जो आपके आने वाले कोर्सेज अगर आपको कुछ लेना होगा तो रिडीम हो जाएंगे, कॉइन से मिलता है आपको डिस्काउंट। दूसरी बात, लाइव क्लासेस नहीं अटेंड कर सकते हो तो रिकॉर्डेड आपको मिलेगी पूरे, मतलब पूरे छह महीने के लिए वो अवेलेबल होएगी, चाहे आप सौ बार, हजार बार, कितनी भी बारी देखो वो कोर्सेज। अनलिमिटेड डाउट्स, आप मुंह पे पूछ के ma'am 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 Zoom calls की तरह सेशंस होते हैं, तभी की तभी अपने डाउट को क्लैरिफाई कर सकते हो। तो इस मंथ को अमेजिंग बनाने के लिए वाई फोर फोर नाइन कोड लगाना है। उमंग बैच हमारा नाइनटीन्थ मई को आ रहा है। मैं चाहूंगी हमारे जितने भी असिस्टेंट टीचर प्राइमरी लेवल के विद्यार्थी हैं, छात्र छात्राएं हैं, वो सब अपनी हाजिरी देंगे और हमारे साथ जुड़ेंगे इस उमंग बैच में नाइनटीन्थ ऑफ मई। अच्छा, जो सबसे ज़्यादा स्मार्ट बच्चे हैं ना, उनको ये बात पता है कि सबसे बेस्ट ऑफर होता है टीचिंग का महापैक। महापैक में महा ऑफर्स की भैया आपको तीन हज़ार रुपये में दुनिया मुट्ठी में मिल रही है ना। तो सो लाइक थ्री थाउजेंड रुपीज़ में जब आपको डिस्काउंट लगा कर मिलेगा, जो कि ठीक है, वैसे तो इसका जो अमाउंट है वो फिफ्टीन फोर्टीन थाउजेंड समथिंग है, बट डिस्काउंट लगा के आपको मात्र तीन हज़ार में एक साल के लिए जो टीचिंग का महापैक है मिल जाएगा, जिसमें आप एक नहीं, दो नहीं, unlimited live classes, unlimited recorded classes देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। With e books, with test series, unlimited, मतलब हर आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड टीचिंग एग्जाम का कोई भी कोर्स आसान हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। लक्ष्य बैच हमारा ऑनगोइंग बैच है संग्राम REET वालों के लिए, राजस्थान वालों के लिए, और अचीवर्स बैच है हमारा BiharTET वालों के लिए। पेपर वन, पेपर टू दोनों की ही तैयारी है। अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि ये जो कोर्सेज हैं हम लोग कैसे अवेल कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम सीधा साफ चले जाते हैं Adda247 की ऑफिशियल वेबसाइट पर, तो मेरे पास ना यहाँ खोलते ही ऑल क्लासेस आ जाता है। मैं गूगल पे गई, मैंने Adda247 डॉट कॉम डाला, वेबसाइट को सर्च किया और ये खोलते ही ऑल कोर्सेज आ गया। ऑल कोर्सेज में टीचिंग, टीचिंग मेरी एक बहुत ही बढ़िया सी अपॉर्चुनिटी है। टीचिंग में ये सारे कोर्सेज मेरे पास अवेलेबल हो जाएंगे, चाहे वो टीचिंग का महापैक हो, चाहे वो आपका CTET हो, चाहे वो REET हो, सारे कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। मैं गई CTET पे, CTET पे मेरे पास ये सारे कोर्सेज अवेलेबल है, ठीक है, अभी जो हमारे ऑनगोइंग कोर्सेज हैं। तो आप लोग जो है CTET के इस कोर्स में अवेल हो सकते हो। हमारे जो कोर्सेज हैं अभी आने वाले, देखो मैं व्यू ऑल पे चली जाती हूँ, हमें और भी बहुत सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। जो हमारा अभी कोर्स चल रहा है वो है लक्ष्य बैच पेपर वन, पेपर टू दोनों के लिए है, चाहे वो मैथ साइंस हो चाहे वो सोशल साइंस हो। मैं कोई भी पेपर में चली जाऊंगी। फॉर एग्जाम्पल मैंने पेपर वन चूज किया, ठीक है, and then what did I do, ये 8999 का अभी मुझे मिल रहा है। मैं व्यू ऑफर्स पे गई और अभी एक मैजिक करके दिखाऊंगी एक मिनट में, मात्र वन मिनट, ठीक है। हमने कोड लगाया, क्या कोड था बताइएगा जरा मुझे कमेंट सेक्शन में। ये था कोड जो आपको राजा से महाराजा बना देगा, जो आपको देवों के देव बना देगा।
ठीक है, Y four four nine code लगा के अप्लाई किया एंड द डिस्काउंटेड अमाउंट मात्र दो हज़ार रुपये में, मतलब ये बहुत ही खुफिया बात बता रही हूँ मैं आपको, मात्र टू थाउजेंड रुपीज़ में आप पूरा कोर्स को अवेल कर सकते हो सिक्स मंथ्स के लिए। उसको डिवाइड कर लो थर्टी से, उसको डिवाइड कर लो पर डे से, आपको दस रुपये से सस्ता मिलेगा, ये मेरा दावा है, ठीक है। और कहीं आपको इतना सस्ता, इतना अफोर्डेबल, ऑलमोस्ट फ्री कॉस्ट नहीं मिल सकता। चाहे तो आप एक दो लोग मिलके भी ले सकते हो अगर आर्थिक स्थिति से बहुत लाइक बिल्कुल भी अफोर्डेबल नहीं है ये चीज़ तो। पहली बात। दूसरी बात जो मैं महापैक के बारे में बता रही थी ना कि क्यों मेरा ये फेवरेट है सबसे ज़्यादा, क्योंकि मुझे इधर उधर का फिर नहीं देखना है। यहाँ पे मैं कोई भी कोर्स, जैसे कि डेढ़ महीने में मैम का एक बैच खत्म हो गया, फिर दूसरे में आ गए, फिर तीसरे में आ गए, कभी भी लेते रहो भाई, कोर्स पे कोर्स आ रहे हैं और मेरा जब मन करेगा, जैसे मन करेगा, मैं तब उतनी क्लासेस लेती रहूंगी मैम की। तो यहाँ पे टीचिंग का महापैक कोई भी लाइक दोनों ही भाषाओं में अवेलेबल है, कोई भी आपको लैंग्वेज सिखा देगा। तो टीचिंग का महापैक में जब मैं व्यू ऑफर्स पे जाऊंगी, यही वही प्रोसेस है, वही विधि है, कोड भी वही है। क्या कोड है जी? वाई फोर फोर नाइन। ये कोड लगाते ही मेरी लाइफ बदल जाएगी। एक कोड लगाते ही, एक डिस्काउंट लेते ही, एक पैक लेते ही, एक कोर्स खरीदते ही मेरी लाइफ बदल जाएगी। क्यों? मुझे ई बुक्स, मुझे टेस्ट सीरीज, मुझे अनलिमिटेड लाइव क्लासेस मिल रही है और सफलता की सीढ़ी की तरफ मैं एक कदम आगे बढ़ गई हूँ। बाकी सारा काम टीचर्स का है यार, पढ़ाने का काम उनका है, बस आपको अपनी उपस्थिति देनी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने अप्लाई किया और ये three thousand three hundred thirty four rupees में मात्र आपको एक साल के लिए अनलिमिटेड कोर्सेज मिल गए हैं। आ, मैं बार बार बोल रही हूँ, एम्फेसाइज कर रही हूँ कि कितने भी लोग मिलके इस कोर्स को ले सकते हैं, खरीद सकते हैं, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ठीक है। तो इतना ही बताना था मुझे आपको आज की इस क्लास में। आप कोड लगाइए, कोर्स में फटाफट से भर्ती हो जाइए, क्योंकि अब मेरा जल्द ही स्पोकन इंग्लिश का कोर्स आने वाला है, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि इंटरव्यू एग्जाम कैसे क्रैक करना है KVS के लिए, एनवीएस के लिए, अच्छे अच्छे प्राइवेट स्कूल्स के लिए, जिसमें मैं आपको ये भी बताऊंगी कि गवर्नमेंट स्कूल में इंग्लिश कहाँ कैसे काम आती है, जिसमें मैं आपको ये बताऊंगी कि गवर्नमेंट स्कूल के लिए आप बेसिक इंग्लिश को क्रैक कैसे कर सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मैं आपको बताने वाली हूँ, बट हाँ, आपका सहयोग चाहिए, आपकी उपस्थिति चाहिए और कुछ सीखने की भूख और चाह चाहिए, ठीक है। तो वो आप में होनी चाहिए। टीचिंग का महापैक मैंने आपको बता दिया है, हमारे आने वाले कोर्सेज के बारे में बता दिया, उमंग भी यहीं पर मिल जाएगा आपको, हमारा जो डी वो हमारा जो बैच है उमंग, वो भी आपको यहीं पे ही मिल जाएगा। डी ट्रिपल एस बी का बैच है, ठीक है, हमारा पी आर टी का बैच है, तो आने वाले आपको सारे ही SUPERTET का बैच है, ये रहा हमारा उमंग बैच, ठीक है, असिस्टेंट टीचर प्राइमरी लेवल के लिए ये मुझे यहाँ पे मिल गया। वही विधि है, eight thousand nine hundred ninety nine का मिल रहा है। क्यों क्यों मुझे इतना महंगा कोर्स लेना है जब मेरे पास कोड है मैम का, वही चीज़ लगा दी है और अपनी लाइफ को जिंगालाला बना दिया। देखो वही सेम चीज़ है, ये देखो टू थाउजेंड रुपीज़ में मिल गया आपको। तो आप लोगों पे अब डिपेंड करता है कि आप कैसे आगे बढ़ना चाहते हो। I hope, उम्मीद करती हूँ कि आज का टॉपिक आप लोगों को समझ आया होगा। इसी तरीके से प्यार बरसाते रहिए चैनल को, teachers adda के साथ जुड़े रहिए। So don't forget to like Share and subscribe to the channel. Comment section में बताना personification की जो गुत्थी थी वो पाँच मिनट में समझ आई या नहीं आई। And I see you tomorrow. ठीक है, पौने छह बजे हमारा एक सेशन होगा CTET पे, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू में क्या डिफरेंस है, और अंग्रेजी जो इतना हक्का बक्का कर देने वाला जो सब्जेक्ट है वो हमें कौन सी भाषा में लेना चाहिए, कौन सी लैंग्वेज में लेना चाहिए। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें, सारी कंफ्यूजन आपकी दूर होंगी। इस बार CTET 2022 30 ऑन 30 हम लेकर रहेंगे इंग्लिश में, चाहे लैंग्वेज वन हो चाहे लैंग्वेज टू, चाहे पेपर वन हो चाहे पेपर टू। इसी तरीके से जुड़े रहिए हमारे साथ। Bye bye, take care.